हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Science का चैप्टर नंबर फोर, धातु और अधातु, यानी कि मेटल और नॉन मेटल के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए धातु के बारे में पढ़ते हैं। देखिए कुछ धातु ऐसी हैं जो प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती हैं, जिन्हें क्या कहा जाता है, अक्रिय धातु कहते हैं, जैसे सोना, चांदी और प्लैटिनम। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी धातु प्रकृति में स्वतंत्र रूप में पाई जाती है। तो याद रखिए सोना, चांदी और प्लैटिनम, ये तीनों ही धातु जो हैं ये स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है और इन्हें क्या कहते हैं, अक्रिय धातु कहा जाता है। ठीक है, अगला देखिए, जिन धातुओं को पीट कर चादर बनाई जाती है इस गुण को क्या कहा जाता है, अघात वर्धनीयता कहा जाता है। ठीक है, अगला देखिए, धातुओं का वह गुण जिससे उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तित किया जा सकता है क्या कहलाता है, तन्यता, यानी कि डक्टाइल। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि धातुओं के किस गुण के द्वारा जो है उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तित किया जा सकता है, तो डक्टाइल के कारण। ठीक है, आगे देखिए, धातुएं जो होती हैं वो ठोस, चमकीली तथा विद्युत की क्या होती हैं, सुचालक होती हैं। ओके, धातुएं क्या करती हैं, धन आयन बनाती हैं। ठीक है, धातुएं जो है, इसके अलावा ये भी याद रखिए, धातुएं क्या करती हैं, इलेक्ट्रॉन लूज करती हैं, वही हो गया ना, मतलब धन आयन बनाती हैं, इलेक्ट्रॉन को लूज करती हैं। ठीक है, अगला देखिए, धातु के उदाहरण देखिए, जैसे iron, copper, aluminium, calcium, magnesium, ये सारे क्या हैं, ये धातुएं हैं। ठीक, सोडियम और पोटेशियम धातु नरम होते हैं और उन्हें चाकू से काटा जा सकता है। तो देखिए हमने पढ़ा धातु आ, क्या होती है, ठोस होती हैं, जिनमें चमक होती है, लेकिन आ, ये दो धातु जो हैं ये क्या होती हैं, नरम होती है और इन्हें चाकू से काटा जा सकता है। तो सोडियम और पोटेशियम धातु क्या होती है, नरम होती है और इन्हें चाकू से काट सकते हैं। मरकरी केवल ऐसी धातु है जो कमरे के तापमान पर द्रव द्रव अवस्था में पाई जाती है। अभी पढ़ा हमने कि धातुएं क्या होती हैं, ठोस होती हैं, लेकिन मरकरी एक ऐसी धातु है जो ठोस नहीं द्रव अवस्था में पाई जाती है। ओके, नेक्स्ट देखिए, अधातु। अधातु देखिए ठोस एवं चमकीली नहीं होती। अधातुएं ऋण आयन बनाती है और ये क्या करती हैं, इलेक्ट्रॉन क्या को क्या करती हैं, लेती हैं। नॉन मेटल जो हैं वो इलेक्ट्रॉन को लेती हैं। जैसे मेटल थी वो इलेक्ट्रॉन लूज करती थी, ऐसे ही नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन लेती हैं, यानी कि ऋण आयन बनाती हैं। अधातुएं क्या होती हैं, विद्युत की कुचालक होती हैं। ठीक है, धातु क्या होती थी, विद्युत की सुचालक, चमक होती थी उनमें, ठीक, और ठोस होती थी। ये ठोस नहीं होती, ना ही चमकीली होती और ना ही विद्युत की सुचालक होती, बल्कि कुचालक होती है। ठीक है, अधातु के उदाहरण देखिए, सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन, फास्फोरस इत्यादि, ये क्या है, नॉन मेटल्स हैं।
ठीक है, आगे देखिए अभिक्रिया करके दिखाया हुआ है। देखिए, दहन करने पर धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर धातु ऑक्साइड बनाती हैं जो क्षारीय प्रकृति के होते हैं। तो इसमें देखिए, इसमें जो है धातु और अधातु ऑक्सीजन से किस तरह जो है रिएक्शन करती है, मतलब अभिक्रिया कैसे करती है और क्या बनाती है, ये देखिए। जब जो कोई धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया करती है तो क्या बनते हैं, धातु ऑक्साइड बनते हैं, जो किस प्रकृति के होते हैं, जो क्या होते हैं, क्षारीय प्रकृति के होते हैं। ठीक है, उसके अलावा अगर अधातु जब ऑक्सीजन से अभिक्रिया करती है तो अधातु ऑक्साइड बनते हैं, जिनकी प्रकृति कैसी होती है, अम्लीय होती है। तो ये चीज याद रखने की है कि जब धातु, क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, देखिए जब धातु ऑक्सीजन से अभिक्रिया करती है तो धातु ऑक्साइड किस प्रकृति के होते हैं, अम्ल, क्षार या फिर बोथ या नन। तो किस प्रकृति के होते हैं, क्षारीय। और जब अधातु के साथ ऑक्सीजन अभिक्रिया करता है तो वो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। ठीक है, आगे देखिए, इसको देख भी लेते हैं हम। देखिए सल्फर ऑक्सीजन की अभिक्रिया बनने वाले उत्पाद का नाम क्या है, सल्फर डाइऑक्साइड गैस। यानी कि देखिए सल्फर एस जब ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेगा, यानी कि एस प्लस ओ, ठीक है, ओ टू, तो क्या बनेगा, SO2 बनेगा, रिएक्शन होगी, यानी कि S प्लस ओ टू क्या बन गया, SO2, यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड बन गया। इसी तरह जब सल्फर डाइऑक्साइड को जो हम जल में विलय करते हैं, यानी कि जब उसकी हम रिएक्शन सल्फर डाइऑक्साइड की वाटर के साथ करवाते हैं, पानी के साथ करवाते हैं, तो हमें क्या मिलता है, सल्फ्यूरस अम्ल मिलता है। तो ये प्रूव हो रहा है कि जब सल्फर डाइऑक्साइड क्या है, अधातु, जब अधातु को हमने जल के साथ अभिक्रिया करवाया तो क्या मिला हमें, अम्लीय मिला। यानी कि अधातु के साथ ऑक्सीजन की अभिक्रिया करवाने के बाद अम्ल प्राप्त होती है, उनकी जो प्रकृति होती है वो कैसी होती है, अम्लीय होती है, लेकिन धातु की कैसी होती है, क्षारीय होती है। ठीक है, आगे देखिए सल्फ्यूरस अम्ल क्या करता है, नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। ठीक है, सामान्यतः अधातुओं के ऑक्साइड कैसे होते हैं, अम्लीय प्रकृति के होते हैं। आगे देखिए, अब बात करते हैं जल से। अब हमने पढ़ा कि धातु और अधातु दोनों ही ऑक्सीजन से अभिक्रिया करते हैं, लेकिन जल से सिर्फ धातु अभिक्रिया करती है, अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करती। देखिए कुछ धातु जल से अभिक्रिया कर कर धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, और अधातु जो है वो जल से अभिक्रिया नहीं करते। तो जल से अभिक्रिया जब करती है धातु तो क्या उत्पन्न करती है, धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस। आगे देखिए सोडियम धातु बहुत अभिक्रियाशील होता है, यह ऑक्सीजन और जल के साथ अत्यंत तीव्र अभिक्रिया करता है। यानी कि जो हमारी सोडियम धातु है उन्हें हम ऐसे खुले में नहीं रख सकते, अगर हम उन्हें खुले में रखेंगे तो क्या होगा, वो तुरंत आग पकड़ लेगा। इसीलिए हमेशा सोडियम धातु को जो है मिट्टी के तेल में रखा जाता है, उन्हें हम खुला नहीं छोड़ सकते। ठीक है, आगे देखिए अभिक्रिया में बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है। जब वो उनके साथ अभिक्रिया कर लेता है, अगर सोडियम ऑक्सीजन और जल के साथ अभिक्रिया करता है तो बहुत अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसीलिए यह मिट्टी के तेल में संचित रखा जाता है। ठीक है, तो इसे सेव कहाँ पर रख सकते हैं, मिट्टी के तेल में। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी धातु को जो है केरोसिन के तेल में संरक्षित करके रखा जाता है। ठीक है, केरोसिन तेल या मिट्टी का तेल कुछ भी कह लीजिए, उसमें जो है इन्हें संग्रहित करके रखा जाता है। आगे देखिए, हमने देखा कि सोडियम जल के साथ तीव्र अभिक्रिया करता है, लेकिन कुछ ऐसी धातुएं जो ऐसा नहीं करती, सिर्फ सोडियम ही ऐसा करती है और धातु ऐसा नहीं करती हैं। उदाहरण के लिए आयरन जो है वो जल से धीमी अभिक्रिया करता है। सोडियम देखिए जल से तीव्र अभिक्रिया करता है, लेकिन आयरन एक ऐसी धातु जो धीमी अभिक्रिया करती है। सामान्यतः अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करते, तो ये हमने पढ़ा कि अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करते। देखिए यद्यपि ये वायु में बहुत सक्रिय हो सकते हैं, इस प्रकार के अधातुओं को जल में रखा जाता है। जो अधातु बहुत अधिक सक्रिय है, यानी कि वायु यानी कि ऑक्सीजन के साथ मिलके जो है वो कुछ, कुछ ज्यादा वो कर सकती हैं, तो उसके लिए जो है उन्हें जल में रखा जाता है। जैसे अभी हमने पढ़ा था कि जो सोडियम है उसे केरोसिन के तेल में रखा जाता है, ऐसे ही अधातु है जिन्हें जल में रखा जाता है आ, मतलब सेव करने के लिए। उदाहरण के लिए फास्फोरस क्या है, एक बहुत सक्रिय धातु है, वायु में खुला रखने पर यह क्या करता है, आग पकड़ लेता है। फास्फोरस से वायुमंडलीय ऑक्सीजन का संपर्क न हो इसलिए इसे जल में रखा जाता है। तो फास्फोरस को जल में रखा जाता है, सोडियम को केरोसिन तेल में रखा जाता है, ठीक है। इसी इन दोनों को ही जो है खुले में नहीं रख सकते। आगे देखिए, धातु अम्लों से अभिक्रिया करते हैं और धातु लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाती है। देखिए धातु जो है वो अम्लों से भी अभिक्रिया करते हैं, जल से भी अभिक्रिया करते हैं और ऑक्सीजन से भी अभिक्रिया करते हैं, लेकिन अधातु जो है वो सिर्फ किससे अभिक्रिया करता है, ऑक्सीजन से, ना अम्लों से अभिक्रिया करता है ना ही जल से अभिक्रिया करता है धातु, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट था। यहाँ पे कुछ धातु क्षारों से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस बनाते हैं, यानी कि कुछ धातु ऐसी भी है जो क्षारों से भी अभिक्रिया करती हैं। अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातुओं को अनेक धातु यौगिकों के जलीय विलयन में विस्थापित कर देते हैं, ठीक है। यानी कि जो अधिक अभिक्रियाशील धातु होती हैं उनको जो है, जो कम अभिक्रियाशील धातु होती है उनके यौगिकों के जलीय विलयन में स्थापित किया जाता है, ठीक। आगे देखिए, धातु और अधातुओं का उपयोग। आपको अनुमान लगाने में सक्षम होना चाहिए कि धातुओं का उपयोग, देखिए धातुओं का उपयोग कहाँ कहाँ होता है, मशीनें, मोटर गाड़ियां, वायुयान, रेलगाड़ियां, उपग्रह, औद्योगिक साजो सामान, खाना बनाने के पात्र, जल बॉयलर, इनके निर्माण में किसका यूज किया जाता है, धातुओं का। वही है फिर आ, कि अलग अलग जगह अलग अलग धातु का यूज किया जाता है, लेकिन होता किसका है, धातु का यूज होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं अधातुओं का। अधातुएं जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है, जिसे सभी सजीव श्वसन के समय अंदर लेते हैं, ठीक है, वो क्या है, अधातु, जिसे हम श्वसन के समय अंदर लेते हैं। ऑक्सीजन की बात हो रही है, जब हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन अंदर लेके जाते हैं, तो वो क्या है, ऑक्सीजन क्या है, एक अधातु है, ठीक है। अधातु जिनका उपयोग उर्वरकों में पौधों की वृद्धि हेतु किया जाता है, वो भी क्या है, अधातु है।
अधातु जिसका उपयोग जल शुद्धिकरण प्रक्रम में किया जाता है वो भी क्या है, एक अधातु है। अधातु जिसका बैंगनी रंग का विलयन एंटीबायोटिक के रूप में घावों पर, घावों पर लगाया जाता है, क्या है, अधातु। तो आपने देखा भी होगा, जो बैंगनी रंग का वो होता है विलयन, उसे घावों पर लगाती हैं, वो क्या है, एक अधातु है। पटाखों में प्रयुक्त होने वाला भी क्या है, एक अधातु है, ठीक है। तो ये पता चल गया कि अधातु जो है हम, आ, जो हम आ, दैनिक जीवन हमारा जो चलता है डेली रूटीन में जो है अधातु का कितना यूज होता है, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसको पीट कर पतली चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है? जिंक, फास्फोरस, सल्फर या फिर ऑक्सीजन। तो देखिए पतली चादरों में परिवर्तित किसको किया जा सकता है? तो ये देखिए हमने बिल्कुल शुरू में पढ़ा था धातुओं को पीट कर पतली चादरों में परिवर्तित किया जाता है। धातुओं के एग्जाम्पल भी पढ़े थे। अगर आपको पता है इसमें से कौन सी धातु है तो आप इजीली बता सकते हैं कि आंसर वो होगा। अब हमने पढ़ा फास्फोरस क्या थी, अधातु जिसे जल में रखा जाता है, जो जल के साथ अभिक्रिया नहीं करता। सल्फर, सल्फर पढ़ा हमने कि सल्फर जो था वो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है, सल्फर डाइऑक्साइड बनता है, फिर सल्फ्यूरस अम्ल बनता है। तो अम्ल बनता है, अम्ल किसका बनता है, अम्ल बनता है नॉन मेटल्स का, ठीक है। तो ये भी अधातु है। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन अभी पढ़ा हमने कि जो हम अंदर लेते हैं वो भी एक क्या है, अधातु है, यानी कि ऑक्सीजन भी एक अधातु है। तो जब तीनों ही अधातु हैं तो ऑब्वियस आंसर क्या आएगा, जिंक आएगा, क्योंकि धातुओं को ही पीट कर पतली चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है, तो जिंक सही होगा यहाँ पे। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सभी धातुएं तन्य होती हैं, सभी अधातुएं तन्य होती हैं, सामान्यतः धातुएं तन्य होती हैं, कुछ धातुएं अधातुएं तन्य होती हैं। तो देखिए हमने पढ़ा था धातुओं का गुण, जिन्हें क्या किया जाता था, खींचकर तारों में परिवर्तित किया जाता था, तो उसे क्या कहते थे, तन्यता, यानी कि डक्टिलिटी। और ये जो गुण होता है ये सभी धातुओं में होता है, तो सभी धातुएं क्या होती हैं, तन्य होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, फास्फोरस बहुत अधातु है, तो हमने पढ़ा था फास्फोरस बहुत सक्रिय अधातु है, यानी कि वो बहुत तेजी से रिएक्शन करती है, ठीक है, मतलब अभिक्रिया जो है वो ज्यादा तेज करती है, तो फास्फोरस बहुत सक्रिय अधातु है। धातुएं क्या हैं, उष्मा और विद्युत की सुचालक, तो धातुएं विद्युत और उष्मा की सुचालक होती है। आयरन कॉपर की अपेक्षा कम अभिक्रियाशील है, ठीक है। धातुएं अम्लों से अभिक्रिया कर कौन सी गैस बनाते हैं, तो ये भी हमने पढ़ा था कि धातुएं जो है अम्लों से अभिक्रिया कर कर हाइड्रोजन गैस बनाते हैं, ठीक है, तो ये भी है। आगे देखिए कुछ और क्वेश्चन कर लेते हैं। धातु के गुण का नाम बताएं जिसमें यह पतले तारों में तब्दील किया जा सकता है, सोनोरस, डक्टिलिटी, मेलेबिलिटी या कंडक्टिविटी। तो देखिए पढ़ रहे हैं हम पहले से ही, इससे पहले भी हमने ये क्वेश्चन किया कि पतले तारों में जो तब्दील किया जाए उसे क्या कहते हैं, तन्यता, डक्टिलिटी। तो राइट आंसर आएगा डक्टिलिटी। नेक्स्ट देखिए, पारा के अलावा कौन अन्य सी कौन सी अन्य धातु कमरे के तापमान पर तरल होती है? देखिए पारा तो होती ही है द्रव अवस्था में, इसके अलावा एक और धातु जो कमरे के तापमान पर तरल होती है वो है सॉरी नहीं, गैलियम। ठीक है, वो धातु कौन सी है? गैलियम। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य धातुओं के बारे में सच नहीं है? धातु भारी होते हैं और जब किसी वस्तु के साथ टकराते हैं तो ध्वनि उत्पादन उत्पन्न होती है। तो ऑब्वियस है धातु ठोस होते हैं तो भारी तो होंगी, और जब उसे किसी चीज के साथ हम टकराएंगे तो ध्वनि तो उत्पन्न होगी, तो ये बिल्कुल सच है। पारा धातु कमरे के तापमान पर ठोस होता है, तो ये हमने पढ़ा, पारा एक ऐसी धातु है जो धातु होते हुए भी कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में होती है, तो ये जो है सही होगा, ये धातु के बारे में सही नहीं है। धातु का उच्च घनत्व होता है, बिल्कुल सही, ठीक है। धातु को पतली शीट में परिवर्तित किया जा सकता है, ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी धातु को चाकू की मदद से काटा जा सकता है? तो हमने पढ़ा था ये कि धातु जो है सोडियम और पोटेशियम जो धातु होती है वो दो ऐसी नरम धातु हैं जिन्हें हम चाकू से काट सकते हैं। तो याद रखिए, अगर आ, तो यहाँ पे तो देखिए सोडियम और पोटेशियम और गैलियम तीनों ही दे दिए हैं। तो धातु को चाकू की मदद से जिस किसे काट सकते हैं? सोडियम और पोटेशियम को। ठीक है, तो ये दोनों सही होंगे। नेक्स्ट देखिए, गैलियम तो हो ही नहीं सकता क्योंकि गैलियम द्रव अवस्था में पाई जाती है। तो ये थे क्वेश्चंस। इसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, आ, सबसे हल्की धातु कौन सी है और सबसे भारी धातु कौन सी है? ठीक है, ये दो क्वेश्चंस जो हैं पूछे जाते हैं। तो सबसे भारी धातु जो है वो कौन सी है? वो है ओस्मियम। और सबसे हल्की धातु कौन सी है? सबसे हल्की धातु है लिथियम। ठीक है, तो दोनों याद रखिए, सबसे भारी ओस्मियम और सबसे हल्की जो, जो धातु है वो है लिथियम। ठीक है, थैंक यू सो मच.